अस्सलाम guys, this is Mohammad Mubashir Khan, you are watching Crypto Mobi YouTube channel. Welcome to the market updates. और यहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा अहम खबर निकल कर आ रही है कि यहाँ पे जो एफ टी एक्स है, जो वर्ल्ड का सेकंड या थर्ड लार्जेस्ट हमारे पास crypto है, सेकंड थर्ड में ये होता रहता है, ठीक है। इसके साथ हमारे साथ ह्यूबी एक्सचेंज चलती है। तो वो यहाँ पे जो हमारे पास एफ टी एक्स एक्सचेंज वो यहाँ पे बैंकरप्ट हो गया चैप्टर 11 के द्वारा, ठीक है। अब ये क्या होता है चैप्टर 11 के मतलब इसके अंदर ये होता है कि चैप्टर 7 एक तो BANKRUPTCY ये होती है कि आप बैंकरप्ट हो गए हो लेकिन आप अपने एसेट्स को सोल्ड आउट कर सकते हो, बेच सकते हो उनको, और उनको बेचकर आप अपने कर्जे जो है वो जो लोगों को है वो दे सकते हो, ठीक है। लेकिन चैप्टर 11 में ये होता है कि आप बैंकरप्ट भी हो गए और आपके फंड्स जो हैं वो भी सीज कर देंगे, मतलब आपके जो एसेट्स हैं उनको भी एक जगह पर रोक दिया गया है, ठीक है। और ये काफ़ी ज़्यादा एक अलार्मिंग सिचुएशन है। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो मार्केट ने एक हमारे पास एक डंप दिया, ठीक है। जैसे ये न्यूज़ आई मैंने डिस्कॉर्ड पे अलर्ट किया। अब देखो जिस तरीके की ये मार्केट है ना, आपका न्यूज़ पे एक बहुत बड़ा हाथ होना ज़रूरी है। अगर आप न्यूज़ नहीं देख रहे हैं, आप न्यूज़ से, क्योंकि आप एक बंदे की सुन रहे हैं जो कि यू डेमी पे दो लाइनें खींच के एनालिसिस ड्रॉ करने बैठ गया है, ठीक है, आपने उसकी नहीं सुननी है। एनालिसिस वर्क करती है लेकिन ये 15 से 20% करती हैं। दूसरी चीज़ें यहाँ पे क्या है, उनको देखना ज़रूरी है आपके लिए। जैसे न्यूज़ पे आपके लिए नज़र रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, टेक्निकल एनालिसिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन आप टेक्निकल एनालिसिस पे पूरे तरीके से रिलाई नहीं कर सकते। अब यहाँ पे हमारे पास एक <clears throat> सपोर्ट पे एक इन्वर्स हैमर भी बन गया था, तो यहाँ पे तो वन आवर के चार्ट के जरिए मार्केट ने ऊपर जाना चाहिए था, क्यों नहीं गई? क्योंकि यहाँ पे एफ टी एक्स की बुरी न्यूज़ आ गई। तो इन चीज़ों के ऊपर आपको <clears throat> नज़र रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो न्यूज़ अगर आप हर सेकंड की अपडेट चाहते हो, जैसे एफ टी एक्स बैंकरप्ट हुआ, जब मार्केट यहाँ पे थी, मैंने फ़ौरन से सबको कहा कि निकल जाओ। हमने अपने प्रीमियम में जो एंट्रीज दी थी उनको हमने क्लोज कर दिया without no profit no loss में। मैंने जो फ्री ग्रुप है उसके अंदर मैंने यही बोला हुआ है कि आज सुबह भी मैंने अपडेट्स में यही बोला था कि अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर क्लोज होने दो, जब वो हो जाए तो एंट्री ले लेना, इससे पहले आपने कोई एंट्री नहीं लेनी है, इससे पहले सारे फोमो हो गई आपकी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या चीज़ है, एक चीज़ को अपने गौर से सुनना है। आज से तकरीबन तीन दिन पहले जब मार्केट हमारे पास पंद्रह हज़ार पाँच सौ पर आई थी, जब हर कोई चाह रहा था कि यार काश हम यहाँ पे जब इक्कीस हज़ार रुपये था, सब चाहते थे कि अब तो बुल मार्केट कंटिन्यू हो गई, अब हम बाय कर सकते हैं बहुत ही बेझिझक होकर, ठीक है। लेकिन क्या किया, वहीं पे आप सबको मैनिपुलेट किया गया और मार्केट में एक अच्छी न्यूज़ आई कि एफ टी एक्स को यहाँ पे बाइनेंस ने जो है वो खरीद लिया है, बाइनेंस अब इसको ऑफिशियल बन चुका है। लेकिन क्या हुआ, मार्केट पंप हुई, सब लोग फोमो करने लगे। हमने उस वक्त भी कहा कि बीस हज़ार आठ सौ के ऊपर क्लोजिंग करवाए, वरना मैं यहाँ पे कोई एंट्री नहीं ले रहा, मुझे ये एक फेक पंप लग रहा है। आप सबको याद होगा जो डिस्कॉर्ड पे थे, आप उनके कमेंट्स देख सकते हैं मेरी प्रीवियस दो वीडियोस के नीचे, उनको किस तरीके से बचाया, मैंने नहीं अल्लाह ने बचाया, मेरी कोई औकात नहीं, मैं सिर्फ एक जरिया बना था, ठीक है। तो डिस्कॉर्ड में प्रमोट नहीं करता, डिस्कॉर्ड आपकी भलाई के लिए। पाकिस्तान का इस वक्त नंबर वन ग्रुप है डिस्कॉर्ड हमारा, जो यहाँ पे आपको हर चीज़ की अपडेट दे रहा है, हर सेकंड की। आपको कल रात को भी हमने बता दिया था कि डेली क्लोजिंग अच्छी नहीं हुई, मार्केट मुझे लगता है कि ऊपर जाएगी, मार्केट नीचे ही जाएगी। तो सोलह हज़ार आठ सौ पे आ गई और अभी मार्केट गिर ही रही है, ठीक है। सो इस तरीके के यहाँ पे सेंटिमेंट्स चल रहे हैं। अब आपका न्यूज़ पे एक बहुत बड़ा किरदार जो है होना वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अब जब लास्ट तीन दिन पहले यहाँ पे लोगों को सबको मैनिपुलेट कर दिया गया, नीचे आ गई मार्केट, मार्केट ठीक होने लगी तो दोबारा से बाइनेंस के जो सीईओ हैं सीजी बाइनेंस, उन्होंने यहाँ पे क्या स्टेटमेंट दी कि हम लोग यहाँ पे जो डील्स है उसको डिक्लाइन कर रहे हैं, हम इंटरेस्टेड नहीं है इसके अंदर बाय करने में। तो ये क्यों हुआ, इस, इसके पीछे वजह क्या थी? इसके पीछे वजह ये थी गवर्नमेंट की इन्वॉल्वनेस, ठीक है। गवर्नमेंट जो थी वो यहाँ पे इन्वॉल्व होने लगी और जब गवर्नमेंट इन्वॉल्व होने लगी तो उसने जाहिर सी बात है वो आपसे सीजी बाइनेंस से ज़रूर पूछेगी कि आप खुद क्या होल्ड कर रहे हैं, आपकी खुद की एक्सचेंज कितनी सेफ है। तो जब इन्होंने ये सब चीज़ें देखी कि मेरे ऊपर ही मेरे उड़ाए हुए छींटे आ रहे हैं, सो वो यहाँ से बिल्कुल चुपचाप बैक हैंड हो गए और वो पीछे हट गए। उन्होंने एफटीएक्स की डील जो है उसको डिक्लाइन कर दी और एफटीएक्स आज फाइनली यहाँ पे हमारे पास बैंकरप्ट हो चुकी है चैप्टर 11 के जरिए, ठीक है। मैंने डिस्कॉर्ड पे पूरे तरीके से अपडेट जो है वो किया। अब आप ये जब मेरी बात सुन रहे हो तो आपको लग रहा होगा कि बाइनेंस भी सेफ नहीं है। सीजी के स्टेटमेंट वो ये चाहते हैं, देखो जो सीजी हैं वो चाहते हैं कि वो यहाँ पे crypto मार्केट के अंदर डोमिनेट करे, ठीक है। यहाँ पे मतलब कोई दूसरा एक्सचेंज उनसे बर्दाश्त नहीं है, ठीक है। FTX most trusted exchange है पूरी दुनिया की, ठीक है। एफटीएक्स के ऊपर ब्लैक रॉक एक बहुत बड़ी इन्वेस्टर कंपनी है जिसके पास टेन ट्रिलियन डॉलर्स के फंड है। उन्होंने एफटीएक्स जैसी कंपनी, मतलब वो जब किसी चीज में इन्वेस्ट करते हैं ना तो इट मींस कि वो कोई बहुत ब्लू चिप है, और जब वो किसी चीज में इन्वेस्ट करते हैं इट मींस कि यार ये सच में इस चीज में जान है। अभी वर्ल्ड कप आपने देखा तकरीबन 55 बिलियन डॉलर्स तो इन लोगों ने खाली, सुनने में आ रहा है कि एफटीएक्स ने खाली अपनी एडवर्टाइजिंग में खर्च किए हैं, अपनी पार्टनरशिप्स की बड़ी बड़ी चीजों के साथ काफी ज्यादा बड़ा खर्चा किया। तो जब इतनी मोस्ट ट्रस्टेड एक्सचेंज यहाँ पे आपके साथ स्कैम कर सकती है, लूना जो आपके साथ आपको वादे करता था कि हम लोगों ने सबसे दुनिया के सबसे महन मैकेनिज्म बनाया हुआ है, महान मैकेनिज्म बनाया हुआ है, वो वो कर गया, तो आपके साथ बाइनेंस भी कर सकता है। तो इसके लिए सबसे पहले सेफ्टी आपके लिए ये कि आपके जितने भी फंड्स हैं आप उनको एक लेजर वॉलेट में ट्रांसफर कर लो, क्योंकि यहाँ पे कोई भी एक्सचेंज यहाँ पे सेफ नहीं है। अब आप यहाँ पे अगर आप बाइनेंस उनकी स्टेटमेंट मांगोगे वो कभी भी गवर्नमेंट लेवल पे आके आपसे बात ही नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि सबको पता है कि वो कितने पानी में। वैसे तो उन्होंने बहुत ज़्यादा हमारे लिए कम्युनिटी के लिए, crypto की कम्युनिटी के लिए अच्छी खासी चीज़ें की हैं, लेकिन उसके पीछे उसका मकसद है और वो बंदा इस वक्त डोमिनेट करना चाहता है पूरी crypto मार्केट को, चाहता है कि उसका एक्सचेंज का सिक्का जो है वो जमा रहा है, क्योंकि आपको पता है crypto इज द फ्यूचर. अभी आप लोग बाय कहाँ पे कर सकते हैं ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई, इन चीज़ों से आपको बच के रहना। अब देखो मार्केट में अभी एक बुरी न्यूज़ आई, अब मैं यहाँ पे आपको सिर्फ चार्ट ओपन करके दिखाता हूँ, पाँच मिनट का आप सारी गेम समझ जाओगे। मार्केट में अभी बुरी न्यूज़ आई, सबको पता था कि ये लोग शॉर्ट कर रहे हैं, ठीक है, आप लोग शॉर्ट करने लग गए, शॉर्ट करने लगे। जब एक पॉइंट आ गया कि हमारे पास 16,800 की रेजिस्टेंस ब्रेक हो गई, लोगों ने कहा अब तो मार्केट गई। मैंने यही कहा था कि आपने 16,200 तक की रेजिस्टेंस पे भी एंट्री, मैंने 16,200 का एरिया कहा था कि यहाँ पे आप एंट्री जो है वो ले सकते हो, लेकिन मैंने कहा था मार्केट 15,500 से लेकर 16,200 तक अब आ सकती है, लेकिन वहाँ पे आई नहीं। क्यों? क्योंकि इनको पता था लोगों की वहाँ पे ज़्यादातर लोगों का टारगेट वहीं का था, हम सबका टारगेट 16,200 का था, लेकिन रिटेलर्स आपको जानते हैं कि आप लोगों की विक कहाँ लगी कि आप लोग मैनिपुलेट हो। यहाँ पे सब लोगों को सेंटिमेंट्स और पक्के कर दिए, 16,800 की सपोर्ट तोड़ के वापस एक मैनिपुलेशन कर दी। मतलब यहाँ पे क्या किया, लॉन्गर्स को लिक्विडेट कर दिया, फिर शॉर्टर्स को लिक्विडेट कर दिया, ठीक है। अब ये जो बैंकरप्सी हुई ना, इसके बीच में यहाँ पे आपको महीने में हज़ार ऐसी न्यूज़ेस देखने को मिलेंगी कि इस एक्सचेंज के ऊपर फट चल रहा है। अभी मैं आपकी चीज़ बता दूं, ह्यूबी जो है, ह्यूबी एक्सचेंज वो थोड़ा खतरे में, क्योंकि उसके ऊपर एफटीएक्स की तरह बिल्कुल विड्रॉल बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर जो है वो स्टार्ट हो गए। तो मैं आपसे कहूँगा कि अगर आपने देखो किस तरीके से प्लान करना है, अब आपके पास अगर फंड्स हैं, देखो अगर आपके पास इस बेयर मार्केट में पैसा है ना, आपके पास कैश होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। Crypto मार्केट 24/7 ओपन है, यूएस स्टॉक मार्केट यहाँ पे बस 12 घंटे ओपन होती है, क्यों? आप 12 घंटे के अलावा ट्रेड नहीं कर सकते। लेकिन crypto मार्केट आपके पास 24/7 ओपन है, मींस आपके पास 24/7 अपॉर्चुनिटी है। अगर आपको फोमो होने लगे, आप समझ जाओ कि ये मार्केट में एक मैनिपुलेशन की जा रही है, ठीक है। अगर आप दो साल पुराने ट्रेडर हो, अब जिनसे मैंने एक्सपीरियंस, मैंने जिनसे पूछा कि आप जो बेयर मार्केट सर्वाइव कर कर आए हो, उनका क्या कहना है इस पॉइंट पर, उन्होंने कहा था कि जब बेयर मार्केट एक्चुअल में स्टार्ट होगी ना, उस वक्त आप लोगों के पास कैश होगा ही नहीं, ठीक है। या तो अगर कैश होगा तो आप लोगों का खरीदने का मन ही नहीं होगा, क्योंकि आप इतने डरे हुए होगे, इतने डरे हुए होगे कि आप कुछ खरीद नहीं पाओगे। और मैं आपको एक बता दूं कि अब एक्चुअल में बेयर मार्केट का बॉटम क्या होगा, ये दो लाइनें खींच के मैं आपको नहीं बताऊंगा। बेयर मार्केट का बॉटम उस वक्त होगा जब बाइनेंस के ऊपर सवाल उठना स्टार्ट हो जाएंगे और एक बाइनेंस ऐसी कागार पर आ जाएगी। तो हम सब जानते हैं कि बाइनेंस बैंकरप्ट हो नहीं सकता, अगर बाइनेंस बैंकरप्ट हो गया तो crypto खत्म, लेकिन crypto is the future और लोग इस पर बहुत ज्यादा रिलाई करते हैं, ठीक है। इवन के अगर हम यूएस की जो एक व्हाइट हाउस के बारे में ही अगर हम बात करें यहाँ पे, तो उनकी अभी फोर बिलियन डॉलर्स प्लस की cryptocurrency के अंदर होल्डिंग है। तो bitcoin तो कभी खराब हो ही नहीं सकता, एक्सचेंजेस कभी जा ही नहीं सकती। हाँ, एक्सचेंजेस अगर जाएंगी तो बाइनेंस नहीं जा सकता, क्योंकि बाइनेंस ने अपना सिक्का जमाया हुआ है। जब बाइनेंस के ऊपर इस तरह की बातें उठने लग जाए और आपको मार्केट मिली होगी तेरह बारह हजार के अंदर, उस वक्त आपका खरीदने का मन नहीं कर रहा होगा, उस वक्त आप नहीं खरीद रहे होगे, लेकिन जो वेल्स होंगी वो जरूर खरीद रही होंगी। जब वो खरीद लेंगी, आप जैसे रिटेलर्स फोमो में आके उसको पंप करना स्टार्ट करोगे, फिर हम कहेंगे कि मार्केट का बॉटम आ चुका है। अब जब ऐसी न्यूज आपको, ये न्यूज़ आपको अभी भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। अभी तो मैं कहूंगा कि मार्केट बेयर मार्केट स्टार्ट ही नहीं हुई, क्योंकि मार्केट चलती है अच्छी खासी। 2023 के स्टार्टिंग के तीन महीने में हम लोग बेयर मार्केट जो है वो देख सकते हैं। As per deep analysis Q one के अंदर जो क्वार्टर वन होता है हमारे पास, उसके अंदर हम यहाँ पे जो है एक बेयर मार्केट का देख सकते हैं। ये जो दिखा है जस्ट 25 से 30 परसेंट था बेयर मार्केट का, ये जस्ट एक ट्रेलर था, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि जब बाइनेंस पे बातें उठना स्टार्ट होंगी, बाइनेंस के ऊपर फंड्स आना स्टार्ट होंगे, क्योंकि देखो हम सबके दिमाग में चीजें आने लग गई हैं, ठीक है। लेकिन जब इस चीज के स्ट्रॉन्ग रूमर होंगे, मार्केट क्रैश कर रही होगी, बारह हजार पे होगी, ग्यारह हजार की होगी, और आपको bitcoin इथेरियम जैसा कॉइन सात सौ पे मिलेगा। यार मैं आपको बताऊं दो हज़ार अठारह की बात, दो हज़ार अठारह में इथेरियम लोग इन्वेस्टर्स परेशान और बेजार हो गए थे। जब इथेरियम यहाँ पे हमारे पास हजार डॉलर से डेढ़ सौ डॉलर पे फॉल हुआ था, लोगों ने कहा था ये फ्रॉड है cryptocurrency का एंड इसको बेच दो। जब बड़े बड़े इन्वेस्टर्स इस तरह की बातें करना स्टार्ट कर देना कि ये तो फ्रॉड है, इसको बेच दो, तब आप समझ लो कि अब आप बॉटम के अंदर खड़े हो चुके हो। ये नहीं कि यहाँ पे ये लाइन बन रही है, एक साल पहले भी ये हुआ था। रिटेलर्स के ये सोचते हैं, जो बड़े बड़े रिटेलर्स हैं वो ये सोचते हैं कि यार एक करीमाबाद के बैठे हुए तकरीबन इस्लामाबाद के एक प्रोफेसर को लगता है कि यहाँ पे इस लाइन से पहले मार्केट पंप हुई थी तो अब भी मार्केट इसी लाइन से पंप होगी। वो आपकी सोच से बिल्कुल अलग चलते हो। जब ज़्यादातर लोग एक चीज़ के बारे में सोच रहे होते हैं तो वो तो बिल्कुल होती नहीं है चीज़, ठीक है। जैसे ज़्यादातर लोग सोच रहे थे कि अब उन्नीस हज़ार इज़ द बॉटम हो गया, बॉटम आपका ये बन गया बॉटम आपके पास, ठीक है। अब लोग समझ रहे हैं कि बस ये पंद्रह हजार बॉटम तब तो मार्केट में ऊपर जाना है, क्योंकि कल आप कल अब देखो परसों की बात है कि सब लोग डरे हुए थे, कोई नहीं खरीदा था, मार्केट आपको पंद्रह हजार रुपये मिली थी, किसी के खरीदने की हिम्मत नहीं हो रही थी।
मैं यहाँ पे गारंटी के साथ कह सकता हूँ सिर्फ 20 से 15% लोग ऐसे होंगे जिन्होंने यहाँ पे बाइंग की होगी। उस वक्त मैंने आपसे आके सी एस जेड हर कॉइन के अंदर मैंने आपसे बाइंग करवाई थी, आपको याद होगा इस पंप से पहले हम लोगों ने। तो आप लोग कहते हैं हम आपको फॉलो क्यों करें, आप इससे पहले हमारा प्रीवियस रिकॉर्ड देखें कि हमारा क्या रिकॉर्ड है, ठीक है। आप जाके हमारी वीडियोस देखें, आप जाके हमारा डिस्कॉर्ड सर्वर एनालाइज करें कि हम लोग किस तरीके से लोगों को कंट्रोल करें, हमने किस तरीके से इस डंप से बचाया, हमने किस तरीके से पंप में लोगों से पहले बाइंग करवाई। तो पहले आप वो हमारी प्रोग्रेस देखें, देन आप हमारा प्रीमियम ज्वाइन करें, फिर आप हमें फॉलो करें। अभी मैं आपको फॉलो करने पर जबरदस्ती नहीं कर रहा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या सिचुएशन है, bitcoin ने अगर हम अब, अब हम टेक्निकल एनालिसिस के रिगार्डिंग अगर हम बात करें तो bitcoin ने यहाँ पे अपनी सपोर्ट जो है वो ब्रेक कर दी है। एंट्रीज लेने के लिए इस वक्त जो मैं वेट करूंगा पर्सनली वो 16,200 वाला एरिया होगा जहां पे मेरी एंट्रीज जो होंगी शॉर्ट टर्म के लिए, क्योंकि इस मार्केट के अंदर अब आप शॉर्ट एंट्रीज लोगे। अभी भी कह रहा हूं, जब सब लोग डर जाएं, बाइनेंस पे बातें उठना स्टार्ट हो जाएं, आपके पास फंड्स पड़े हो लेकिन आपका खरीदने का दिल ना करे, this is the sign of the bear market. क्योंकि 2014 में ये 2018 के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ 150 पे इन्वेस्टर्स ने इथेरियम 1000 का खरीदा हुआ यूं फेंका है मार्केट के अंदर। तो उसके एक साल बाद क्या हुआ, बुल मार्केट आ गई, मार्केट ने ऑल टाइम हाई क्रिएट कर दिया, इथेरियम 1500 डॉलर पे चला गया, टेन एक्स पंप हो गया। तो ये सब चीजें चलती रहेंगी। अब आपको बहुत ज्यादा स्मार्ट मूव लेना है, आप बॉटम प्रेडिक्ट कर ही नहीं सकते, ठीक है ना। मैं बॉटम प्रेडिक्ट कर सकता हूँ ना आप बॉटम प्रेडिक्ट कर सकते हो। बॉटम सिर्फ और सिर्फ कुछ चंद लोगों को पता है, वो चंद लोग मखसूस लोग हैं जिनका आप समझ गए होंगे कि मैं जिनकी भी मैंने बात भी की, ठीक है। तो वो लोग हैं, उनको पता है, वो एक, वो कंट्रोल कर रहे हैं। देखो अब सबको क्या किया, मार्केट ऊपर जा रही है, ये तो मार्केट रिकवर कर गई, क्या किया वापस डंप करके लोगों को बीच में लाया, वहीं पे ले आया जहाँ पे मार्केट शुरू थी, आ गए 16,800 पे। तो अभी जस्ट आपने क्या करना है, छोटी छोटी एंट्रीज लेनी है, टेक्निकल एनालिसिस को बिल्कुल कम सिनेरियो में फॉलो करना है, आपकी हर एंट्री जो वो स्टॉप लॉस के साथ हो। मैं कोई भी बड़ी एंट्री लेने से पहले यहाँ पे हजार दफा सोचूंगा, और जो मेरी सोच है वो ये है कि जब तक 18,200 यहाँ पे हमारे पास एक डेली लेवल पे हमारे पास बीट नहीं हो जाता, I'll never take entry in the market. Okay, I just, I will just only scalp. मैं यहाँ पे जस्ट स्कैल्पिंग करूंगा, मैं यहाँ पे कोई एंट्री लेने वाला नहीं हूँ बड़ी, ठीक है। मैं एंट्री यहाँ पे तब लूंगा जब यहाँ पे लोग डरे होंगे, मैं एंट्री यहाँ पे तब लूंगा जब बाइनेंस के ऊपर बड़ी एंट्रीज, जब बाइनेंस के ऊपर सवाल उठना स्टार्ट हो जाएंगे। वैसे तो मैंने बाइंग की हुई है, मैंने आपको बताऊं तो मैंने बीस हजार डॉलर पे भी यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो का 25 से 30% लगाया हुआ है। मैं जब अब वेट कर रहा हूँ कि मार्केट भारत, मैंने यहाँ पे भी शॉर्ट टर्म एंट्रीज ली थी, सी एस जेड के अंदर मैंने ली, मैंने एल्गो लोगों से बाय करने को कहा, भाई जब मैं खुद आप लोगों से कह रहा हूँ, मैं खुद भी बाय कर रहा हूँ उस चीज़ को। डॉट यहाँ पे मैंने लोगों को बाय करने को कहा, लिंक मैंने आपको बाय करने को कहा, सारे कॉइन्स अभी जब मार्केट रिकवरी हुई ये वाले उसके अंदर 25-25% पंप हुए। सी एस जेड सबसे ज़्यादा अच्छा गया क्योंकि सी एस जेड का इवेंट था, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, पार्ट्स में एक्यूमुलेशन तो आपने स्टार्ट कर ही देनी है और आपने यहाँ पे फोमो नहीं करना। पता है क्या करोगे, आपने पार्ट्स में एक्यूमुलेशन की हुई होगी, आप बोलोगे यार ये तो अगर 11 या 9,000 पे चला गया तो चीज़ मुझे और सस्ती मिल जाएगी, फिर तो मैं नीचे से खरीद लूंगा। ये आपकी सबसे बड़ी स्टूपिड थिंकिंग है, ये मत करना कभी भी, हमेशा एक्यूमुलेट करो। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया था, मेरे पास हज़ार डॉलर एग्जांपल दे रहा हूँ, मैंने सौ दो सौ डॉलर का डॉट यहाँ पे ले लिया था अठारह हज़ार पे, मैंने सौ दो सौ डॉलर का डॉट यहाँ पे ले लिया था। अब मार्केट यहाँ पे आती है बारह ग्यारह हज़ार पे, मैं सौ दो सौ डॉलर का डॉट यहाँ पे ले लूंगा। अब मार्केट और नहीं चाहती तो मैं लेता रहूंगा, ठीक है, ताकि मुझे अफसोस ना हो कि यार मैंने बाइंग नहीं की, ठीक है। और जब सब डरे हुए हो ना, जब सब डरे हुए हो याद रखना आपने उस वक्त अपनी सबसे अच्छी बाइंग करनी है और आपने देख लेना है कि आपको ये मार्केट अब दोबारा नहीं मिलने वाली है, ठीक है। इस वक्त भी लोग डरे हुए थे, लेकिन डर जो रहता है वो कोई एक या दो दिन नहीं रहता, डर रहता है तकरीबन आपके पास एक महीना पूरा रहता है डर, ठीक है। अब उसके थोड़े थोड़े से सेंटीमेंट्स भी आना स्टार्ट हो गए हैं कि डर में मार्केट पंप होती नहीं, आपको इतना डरा दिया जाता है, आपको इतना डरा दिया जाता है, पार्ट्स पार्ट्स पे आपको मैनिपुलेट किया जाता है। अभी उसके आसार मिलना स्टार्ट हो गया। मैं यही कह रहा हूँ, ये बेयर मार्केट का ट्वेंटी फाइव परसेंट स्टार्ट हो चुका है, मतलब हर पॉइंट पे स्क्वीजेज है, हर पार्ट पे मैनिपुलेशन है, मैनिपुलेशन मैनिपुलेशन, पूरे तरीके से मैनिपुलेशन है। यहाँ पे देखो तो यहाँ पे मैनिपुलेशन स्टार्ट हो गई है और जब पूरे तरीके से मैनिपुलेट करके आपको डरा दिया जाए, अभी भी मार्केट आपको पंद्रह हज़ार पे मिलेगी, शायद आपका खरीदने का दिल ना करे, क्योंकि आप डरे हो कि यार एफ टी एक्स तो बैंकरप्ट हो गया, अब और कुछ हो गया, बाइनेंस पे सवाल आ गया, फिर आप क्या करोगे। बाइनेंस पे केस चल रहा है, यहाँ पे केस चल रहा है, ठीक है, कि बाइनेंस बैंकरप्ट हो सकता है। आप एंट्री लोगे, आपको पता है ना कि यार अगर वो बैंकरप्ट साबित हो गया तो मैं तो यहाँ पे कुछ बाइंग ही नहीं करूँगा, मैं तो सब डूब जाऊँगा। यही तो बॉटम का साइन है कि जब सब डर जाएं तो वहाँ पे वेल्स आराम से बाइंग कर रही होती हैं। तो इन चीज़ों को थोड़ा नज़र में रखो। For now if you want to buy, if you want to do a quick scalp, आप क्विक स्कैल्पिंग करना चाहते हो तो वेट करो सोलह हज़ार दो सौ से पंद्रह हज़ार पाँच सौ वाले एरिया का। हर एंट्री आपके थ्री थ्री परसेंट के रिस्क के साथ होनी चाहिए, मतलब अगर थ्री परसेंट का रिस्क है, फाइव परसेंट का रिवॉर्ड है या सिक्स परसेंट का रिवॉर्ड है। वन टू रेशो के अंदर आपने ट्रेड्स करनी है। छोटी छोटी कॉइन्स मैं आपको फिर रिकमेंड कर देता हूँ कि आपको कॉइन मार्केट कैप खोलना है और जो टॉप फिफ्टीन कॉइन्स है उनके अंदर आपने ट्रेड करनी है और bitcoin की मूवमेंट को आपने साथ लेकर चलना है, ठीक है। किसी भी बड़ी एंट्री से पहले जो आपने लेना चाहते हो शॉर्ट टर्म के लिए कोई बड़ी एंट्री, उसका आपने वेट करना है कि अठारह हज़ार दो सौ कब फ्लिप होगा, क्योंकि अठारह हज़ार दो सौ is a very very main area for the bitcoin, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।